कई अजोब विल्हाइमने श्रीतान रूजीम सिमिल्ला रहुमन रुहीम मौडल वर्प की सीरीज चल रही थी तो तो आज मॉडर्वर्व का जो हम लाश्ट पढ़ने वाले हैं पार्ट वो है शेल शेल का इस्तंबाल जो आज हम सीखेंगे वह सिर्फ इस्पोकन के हवाले से मैं जो मैंने सीखा मैं आपको इसका हूँगा जो डिटन के हवाले से होता है परफेश्चनल तरीके से मैं नहीं करूंगा कि इस वी आर त्राइंग टू कवर प्ःइंगे वर्जन फइंग्लिश वर्जन फिंव इंग्लिश so i'm गएन थाच च्पोकन थेंग इंश ल लके शाल का जो स्कान वर्ज अपूए वह सीखेंगे ठीक है तो मोडल वर्ब श्प्श्च प्श्छल का ज हम जो हमारे में हमारे देन के अंदर शेल कबड़ सुनते हैं जो मेंचीज आती है वो यही होती है कि आई वी के साथ हम शेल लगाते हैं बाकि rest of the subjects के साथ जो प्रनौंस होते हैं साथ हम फिल लगाते हैं that's true since we're going now we are going to talk about model verb shell so we're gonna make sure we use shell with the with the pronouns i and we so there are actually in two situations we're gonna use model verb shell and those are when you have to offer something or when you have to suggest something जब कभी भी आपने किसी को कोई चीज सजेस्ट करनी है उस वक्त हम model verb shell का समाल करेंगे spoken English में जब कभी आपने किसी को कोई चीज offer करनी है पहले offer के बोले offer करनी है और suggest करनी है उस वक्त हमने shell का समाल लगाना है ठीक है मैं आपको भी दिखाता हूं ताक कि आप लोगों को समझा जाए and for those for that reason i need to take off comment box look we're talking about model verb shell we will we will use model verb shell to talk about suggestion and offer जब कभी suggestion की बात होगी या फर की बात होगी model verb shell चलेगा spoken English में here it is pattern ये इसका pattern formula format जो भी आप बोलो shell plus subject plus verb की पहली form चीक है example देखते हैं shall we go now क्या आप हम चले ये हम किसी को suggest कर रहे है for example you are in someone's house you and your family okay so you see the time is really late okay so you say to your loved ones your family काफी लेट होगे कि आप हम चले तो आप उनको suggest कर रहे होते हैं why because you can't you cannot be really really straight to your family when you're in the gathering जब आप ये थोड़ा सा suggest करते हो जब आप किसी के कार होते हो you're trying to be really polite okay so the next one is shall I shall I make tea for you दो ए भी लगा सख दे माचय यह वा झाको आती है किए आपके लिए शाय बना ओओं आप किसी को उपर कर रहे हैं आप अपने थी मंहीं फोड़ा जीओ बनांगे आको फोड्किन सहर आताफ है या आप के दीओ झाहनों का मैं आपके लीए कान से लगा हैं यापके का स्क्रीन शाट ले लो ठीक है एक मिनट ये अब ले एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नो दस ठीक होगे जी बात करेंगे सजेस्टिन की और आफर की ये फर्मूला होगा और ये चीज़ें आपने रखने के सामने ठीक है जी अब आप लोग एक्जेंपल मनाते जाओ को साथ में बताते हैं जाओ ये सजेस्टिन है या फर ये आफर है कमेंट बाक्स किते गया चलो मेरी पैनो शेती शेती करो फिर मैंने को जुमले लिखे पर या जिस इंकेस विव वाम में तो एच सम्टिंग सब्सक्वर ये भी थे खिर जाओ कि अपर सम्टिंग देने कला ये तो आपने ये खिर में अपने ब्रोटिंग किसी औसे सुजेस्टिन मांग भी सकते हैं, okay? come on, write something please shall I take you to me home? shall I take you to my home? तू नहीं आएगा बीच में, shall I take you to my home? okay? shall I take you to my home? कै मैं आपको अपने गर ले जाओ? या ले चलूँ अठी गोज आई डेट्स, I can't see any sentence, sorry, अठी and you know on that you can't believe me and I can't blame you it's TikTok कोई और लिखलो जुमला so, shall we go out today? offer and suggestion oh my god, look at number, क्या बात है shall I get you a coffee? अच्छा ये साथ ये भी लिख दो कि ये offer है ये suggestion है जो भी आप जुमला बनाओगे ना साथ में ये भी लिखते चलो कि ये offer है ये suggestion है so, अतीने लिख है shall I get you a coffee? so, I believe this is enough आप किसी को offer करा रही है काफी बनाते रही और उसकी जगा अगर मैं होता तो मैं कहता है हाँ, काफी भी बनाओ और साथ में दो बिस्किट के पहक भी लाए बड़ी बनाओ बड़ी बनाओ shall we go order some food? shall we go order some food? this is suggestion मेराल to me it seems suggestion shall we order some food? अगर यह ओता है shall I order some food for you? यह आफर ओती यह it looked more offer in that sense when if you had used for you since there is no subject into this sentence so I'd regard it as a suggestion shall we order something? shall we order some food? okay okay listen I'm gonna make it a scenario for you people to understand okay right you go with your husband somewhere out and your husband is like kind of a rich person आप को बाइर एक बहुत अच्छी गाड़ी पसंद आ जाती है ने बहुत वाई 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 क्या गाड़ी है तो आपके husband के सामें कहती है darling जानू सुनते हैं मुझे यह गाड़ी बहुत पसंद आ यह तो आपका husband कहता है जानू क्या खरीद लूँ तुमारे लिए आप इसको English में इसी तरीके से करो से शेल लगाके और मुझे बताओ कि यह offer होगी यह suggestion होगी हुए हमारी बेवी को गाड़ी पसंद आगे जानके आपके लिए खरीद लूँ हुए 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 ह there you go this is offer shall i buy it for you there you go it's offer it's an offer shall i buy this car for you john there you go it's an offer there you go okay okay now let's go okay now let's go okay yeah again shall we go now okay okay yeah so when you translate it tell me is this an offer or is this an is this a suggestion okay याज रात को चिकन कड़ाई खाएं, यह गोल कप्पे कह लो, यह पीजा कह लो, जो भी आप समझ सकते हो, लगा सकते हो, and translate it. खाता नुगी सकते हो, लुगी समझ सकते हो, ज समार्हता यह प्रीयोक हुष। जल यह व हुद जए पिसई टे लुगी सुपषचा हो. जल भी एत बाव today? । प्ैजिशिएटिटो में है यह हुछी सुझ्टटो । okay listen guys you know यह यह जो शुरू में लगा के आप कह रहे हों यह most of the time sense दे देता है दोनों की गठे suggestion की भी और offer की दोनों की sense यह cover कर सकता है look number ने लिखा number you're right okay listen आपका जुमला ठीक है मैं गलत नहीं कह रहा लेकिन मैं जब specifically आपको एक point से समझा रहा हूं उस सुवाले से मैं इसको कह रहा हूं कि आप classify करके बदा हो अगर यह कहा हो न शाल वी इत पीजा तुदे यह offer भी हो सकती है और यह suggestion भी हो सकती है लेकिन more likely precisely this is a suggestion because you're trying to ask somebody what's their reviews about this उनकी क्या इसके बारे में है क्या शी कह रहा है जान उसकी क्या रहा है shall we eat kडाई tonight suggestion यह याद रखना guys यह जो अपने लिखन मेराज अना थी this is यह अपने suggestion लिखन लेकिन यह offer भी हो सकती है according to the situation ठीक है जी इसलिए जब शेल जो होता है यह दोनों को एक at a time cover कर रहा था ठीक है लेकिन मैं आपको यहाँ पर precisely पढ़ा रहा हूं बता रहा हूं क्या थोड़ी देर के बाद पार्क में चले क्या थोड़ी देर के बाद पार्क में सेर के लिए चले में आपने शुड़ तो पढ़ा है ना इसको मैं लेटर न डिसकस करता हूं क्या हम थोड़ी देर के बाद पार्क में चलें क्या हम थोड़ी देर के बाद पार्क में सेर के लिए जाए इसको में सेर के लिए ने देर कौर तो काद लिए टाइसड़ वाद डिआ समयाट देर के लिए यूज़ वी टूरब नेड़ धो अभर अवयो, आपनी आए, वियूज़ फटू पर आवाःूंखेंटी में चले वे लिए, जैत रावटे में यूचूक् nervousषटत्प लोगों को यह साथ में लिखने की ज़रूरत नहीं है आफर है सजेस्टिन है बस दो तीन जुमलों से आपको बस एक चीज़ क्लियर करानी थी अगर जब साथ में जुमले के अंदर आ जाए न यंए अब आइखर में कोई और प्रो नान आजाए या सब्जक्र आ जाये तो अब सबस्क्राइब जा तो ад कि इ्ट को घिंजाता है तो टोब में और अभे को पार्टए में हम किसको दावत तंब कि पार्टी में हमकिसको दावत या पार्टी में हम किस-किस को बलाएं, हो सकता आपके बद्चे की birthday की पार्टी हो, तो आप लोगों के नाम परकुरे, आप अपने ईजमने से कहती हैं, हम पार्टी में किस-किस को बलाएं? और यहां भी आपको बाता चलेगा कि यह आफर है यह सजेस्टन है जब भी आप सवाली है जुमला चलेगा न जिसमें 5W में से कोई आ जाए पार्टी में बर्थडे पार्टी में हम किस-किस को बुलाएं who shall we invite in the party there you go now you tell me Miral here is this suggestion or is this an offer it's very easy it tells you in the Jumla sense can clear it to you Jumla ki sensi apko clear kar rahi hai pata chal raha kiya kya chidha who shall we invite in the party yab ta kya chidha who shall we invite for the party you shall we invite to the party there you go suggestion अगला जुमला है आज मैं क्या पहनू अगर आपके पास 15-20 जोड़ें पहनने के लिए आप अपने हस्बेंट से पूछती है कि आज मुझे कि आज मैं क्या पहनू आज मैं क्या पहनू क्या पहनू आज मैं क्या पहनू अगर ही थाय थाय। आप suggestion मांग रही हो अपने किसी प्यारे से ठीक है जवाब दूँ तो वहाँ पे आप यही मॉडल रप्षल लगा के समाल करोगे तो जुमला बनाओ मैं आगे क्या जवाब दूँ या मैं अब्बू को क्या जवाब दूँ मैं अब्बू को क्या जवाब दूँ या मैं अम्मी को क्या जवाब दूँ मैं बाई को क्या जवाब दूँ जल्दी बताओ मैं आगे क्या जवाब दूँ राय जी बिल्कुल बोलो दो न अब मैं अब बू को क्या जवाब दूँ आए हुन मैं की जवाब दूँ वट शल आइ तल तो अब बूनाओ दे युग तो जवाब दूप दो दो busy क और बूनाओ — जवाब देस आणा देस आप दोस्ग्हत लक्त्री स्थेश्टिटिन दॉरैंगे अग्त्री प्रॉप थे सब्सक्राइब तो इसे च्छेश्टिन गाई व्यूरा टिछाइए। देध लीड ऐड़ और दॉरू तर इसे सपिर्टिट सोगेंगे रिएसिंगेने इसे काल सब्सक्राइए।ंड। दूरली से त्सक्राइ इसको ट्रांसलेट करो आज मैं आपको क्या पढ़ा हूँ इसको ट्रांसलेट करो आज मैं आपको क्या पढ़ा हूँ यह फिर नेक्स लाइव में मैं आपको क्या पढ़ा हूँ अगले लाइव में अगली क्लास में मैं आपको क्या पढ़ा हूँ इसको ट्रांसलेट करो what shall i teach you next there you go what shall i teach you next live session suggestion there you go well done so i hope it's clear to you know when it is going to be a suggestion on when it is going to be an offer okay so i'm going to give you the next sentence क्या मैं आपको ये समान उठाने में मदद करूँ क्या मैं आपको ये समान उठाने में मदद करूँ होटी है आपको ये फिजसी में अपको कटी है होटी है क्या अपको क्या ने लुक्ति ने आपको येंन टृपैको ये ये फेशमारने महां होटी होटी है क्या violation जो आप यू तो फिक दिस थिंग्स आप यू शुल आप यू विट इस तफ अहां वाल दन तो वट दियू थिंग आप आप यह को यह आप डिरेक्ट किसी से उसका दिकर भी करें साथ में क्या हम गठे मिलके काम करें क्या हम एक गठे मिलके इस काम को करें औक सर कहते हैं यह रहा केले बंदे का काम नहीं है क्या हम गठे मिलके को करें दो बंदे करेंगे तो जल्दी हो जाएगा तो आप पुछते हैं क्या हम यह गठे मिलके करें वालेकुमस्वाराय। गब सक्दिधर और अपल और है बोट? और अोपल कि वो में आप बोट प्हुंग कि वपले पहने हैं बोटरी को okay so एंगे मैंने एक जुम्लाप को दिया था कि हम बट दे पाटि में जुम्लाएं ठीक है उसी से रिलेटिट अग्ला जुम्ला होता है जब आपके हस्बने आपको बदा देते है यह अपके अमने अपके बाई इसको बलाव तो आपके रहा क्या में लिस्ट बनाऊ क्या में ल जल्दी से बायthen के लिना लिखने की लिखने नहीं बलाणा, आशा की लिखने की लिऑ, शाने लो प्रोया से लेके लिए रदेखल вам make a list mm-hmm shall I make the list as he goes both Queens tell me is this an offer or this is a suggestion yeah it's both but most likely it looks like a suggestion take a you don't know so what happens next sentence is a गाड़ी चलाती ठीक है आप अपने गर से निकलिये हों तो साथ वाली रोड से आपकी प्रोसन आपको मिल गया होगे तिया रुक जाइँ तो आप उसको पना मिन की ड्राइब के बाद पुछतियां बीबी किते लाते नूं तो वो कैसे होगा मैं आपको कहां पर उतारूं कि दिल नोजी तक सुच दे होगे नूं चंत इलाह दियो दुबारा अफरी नहीं करते मंगया लिफ्ट okay so the jumla is the sentence is मैं आपको कहां पर ड्रॉप करूं या मैं आपको कहां पर उतारूं where shall I drop you off okay number what is this where shall I drop you okay where shall I drop you off suggestion mm-hmm suggestion there you go it's suggestion good क्या मैं आपके लिए द्रवादा पकड़ के रखूं कि कोई बंदा हाथ में चीजें लिए और जायरा फर एक्जेंपल अपने लोगों में देखा हो अगर पक्सान में में इंदी में में इंदी जाब होती है जो द्रवादे से गुजरते हैं तो आप उक्सरों कहते हैं मैं द्रवादा पकड़ना तू लंग जाए तो आप पूशते हैं स्वाल है क्या मैं आपके लिए द्रवादा पकड़ के रखूं क्या मैं आपके लिए द्रवादा पकड़ कर रखूं या खोलूं जो भी आप कहलो शला है होल्ग देखूं यहां से इस नहीं मेरी पहन से जेहल आपके लिए और यहीं आपके लिए द्रवादा पकड़ना पकड़ आपके लिए वोगम परिटिन आमने आपका वेट किया, I hope you are getting it. आपके लोगों ने यह नहीं किया होगा, आपके हजबंड को अच उटी है, सारी फैमिली कार रहे है, वीकेंड है, तो आप उड़ गाती है, आज मैं गया बनाऊ, एक पर चल डाऊ, आसबंड सूझता होगा, दिल में बेवकूफ हो, बनाने कि लावा अब कुछ मना लो है, राइसे हैं तो जुम्लाइज आज मैं क्या बनाऊ, को किण करने का शोख चड़ावया है मुझे, आज मैं क्या बनाऊ, छोटो तुम क्या खाऊगे बड़ो तुम क्या खाऊगे आज में क्या बनाओं वस्छला कुक तरे सेजेस्च्चन वस्छला एक उट धर दिना तरनाइट रहे आज आज में खाने के लिए क्या बनाओं what shall i make today offer but yesterday i said to him what shall i cook today this is more likely a suggestion but this could be an offer the offer bhi ho sakti thik hai yeh joh suggestion offer ke jumblae hote hai na yeh dhono at a time dhono bhi ho sakti thik hai ji अचा जी last jumblae क्या हम अभी review करें जो हमने पढ़ा आज पढ़ा है क्या हम review करें अभी जो हमने पढ़ा है या जो आज हमने पढ़ा है पढ़ा है या सीखा है क्या जो कुछ हमने आज सीखा है या पढ़ा है उसको review करें जो आज कुछ हमने पढ़ा है या सीखा है क्या उसको review करें तोड़े नहीं होगा रिव्यू में चुक है जो रहा हूं रवाइज फिर अड़ा लॉंब कोन पड़ेगा शल्वी रिव्यू वट वी लें तोड़े वो शीखा है मैंने करें न यह भी ठीक है जो हम सीखते हैं आज जैनरल शल्वी रिव्यू डाट वट वी रेट तुड़े गुट वोगा जी शल्वी रिव्यू वट वट वी रेंट तुड़े वट वी थूप्ट अबाट तुड़े जो को जाज हमने पढ़ा उसको करता है जो कि हमारा लाट मॉडल वर्पर हम डिसकस कर रहे थे जब कभी बात होगी स्जेस्टिंज की या आफर की यूज करेंगे हैर इस फॉर्मेट शेल प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्प की पहली फार्म शल्वी गो नाओ कि आब हम चलें यह सजेस्टिन है शला मेक अठी फॉर यू कि मैं आपके लिए एक चाय बना हूँ यह होगी आफर ठीक है यह आज के लाइव में हमने पढ़ाए ठीक होगे जी सो अभी मैं लाइव को रोकता हूँ